नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना दोस्त अजय कुमार यादव एक बार फिर से हाजिर हूँ एक नई गाथा लेकर, हाड़ी रानी के बलिदान की प्रेरक कथा लेकर। उन दिनों दिल्ली के ऊपर सम्राट औरंगजेब का शासन था, तो मेवाड़ के ऊपर महाराणा प्रताप के प्रपौत्र maharana rajsingh का शासन था। औरंगजेब को जब यह पता चला कि अजमेर के पास स्थित रूपनगर की राजकुमारी बहुत ही सुंदर है, सुशील है, उस राजकुमारी का नाम चारुमती था, तो वह उससे विवाह करने के सपने देखने लगा। उसने अपना एक संदेशा भिजवाया कि मैं चारुमती से अपना विवाह करना चाहता हूँ, अतः मैं अपनी छोटी सी सैन्य टुकड़े के साथ डोला भेज रहा हूँ। डोला के अंदर चारुमती को बैठा करके दिल्ली की तरफ रवाना किया जाए। जब यह बात रूपनगर वासियों का पता चली तो बहुत ही चिंतित हुए। छोटे से सौ गांवों का राज इतने बड़े बादशाह का सामना कैसे कर सकता था। राजकुमारी चारुमती कभी भी औरंगजेब से विवाह नहीं करना चाहती थी। उसने प्रण लिया कि मैं औरंगजेब से विवाह नहीं करूंगी, भले ही मुझे आत्महत्या का रास्ता चुनना पड़े। सभासदों की मीटिंग हुई, किस प्रकार से रूपनगर के मान और सम्मान की रक्षा की जा सकती है। चारों तरफ नजरें दौड़ाई गई। तब उन्हें एक ही बात सही प्रतीत हुई कि राणा राज सिंह ही हिंदुआ सूरज एकमात्र ऐसे राजा हैं जो हमारे कुल की, हमारे मान और सम्मान की रक्षा कर सकते हैं। अतः राजकुमारी चारुमती ने राणा राज सिंह को एक पत्र लिखा और कहा कि हे राजन, आप मुझे नहीं जानते, मैं आपको नहीं जानती। इस समय मैं बड़ी विपत्ति में फंसी हुई। औरंगजेब की गिद्ध नजरें मेरे ऊपर हैं। औरंगजेब मुझसे जबरदस्ती विवाह करना चाहता है। मैं किसी भी प्रकार से उससे विवाह नहीं कर सकती हूँ। मैं अपने प्राणों को न्योछावर कर सकती हूँ। इस समय संपूर्ण भारतवर्ष के अंदर आप ही ऐसे हो जो मेरी रक्षा कर सकते हो। राणा राज सिंह को पत्र मिला। राणा राज सिंह ने अपने सभासदों के साथ विचार विमर्श किया और यह तय हुआ कि मेवाड़ की कुल परंपरा रही है शरणागतों की रक्षा करना, नारी की शील और मान की रक्षा करना, अतः चारुमती की रक्षा की जाएगी। और मेवाड़ के राणा राज सिंह अपने कुछ चुने हुए विश्वस्त सिपाहियों के साथ रूपनगर की तरफ रवाना हुए और रूपनगर की राजकुमारी चारुमती का डोला मेवाड़ में आया। जब यह बात औरंगजेब को पता चली तो वह आग बबूला होगा और राणा राज सिंह को सबक सिखाने की सोचने लगा।
उसने एक विशाल सेना लेकर के मेवाड़ की तरफ कूच किया। उधर मेवाड़ के maharana rajsingh को जब इस बात का पता चला तो अपने पुत्र जयसिंह के साथ उन्होंने भी अपनी सैन्य व्यवस्था को अच्छी तरीके से पर्वतों और सक्रिय घाटियों के बीच जमा दी। उधर औरंगजेब और उसका शहजादा अकबर दोनों विशाल सेना के साथ आ गए। मेवाड़ की सेना और मुगल बादशाह की सेना के अंदर कई दिनों तक युद्ध होता रहा। राजपूत मुगल सेना को मारते रहे, काटते रहे। औरंगजेब के पास धन्य बल और सैन्य बल की किसी भी प्रकार की कोई कमी नहीं थी, गोले बारूद और तोपों की कमी नहीं थी। तो मेवाड़ के पास धर्म की ताकत थी, साहस थी, वीरता थी और वीर भिल्लों का सहयोग था। उसी के सहारे वे दुश्मन के दांत खट्टे कर रहे थे। इसी समय maharana rajsingh को समाचार प्राप्त हुआ कि औरंगजेब की सहायता के लिए एक और बड़ी सेना आ रही है। अतः उसने अपने सबसे विश्वस्त सरदार ratan singh chudawat को एक पत्र भेजा। यह पत्र शार्दुल ठाकुर लेकर गया, जो ratan singh chudawat का परम मित्र था। ratan singh chudawat के विवाह को इस समय पाँच छह दिन ही हुए थे। सुबह पहले जब रतन सिंह उठे भी नहीं थे तो शार्दुल ठाकुर पत्र लेकर पहुंच गए। हंसी ठिठोली का दौर चलने लगा कि यार इतनी जल्दी कैसे आ गई। शार्दुल ठाकुर ने पत्र दिखाया। पत्र के अंदर लिखा था कि इस समय मेवाड़ संकट के अंदर है। औरंगजेब की सहायता के लिए एक नई सेना दिल्ली से रवाना हो चुकी है और इस सेना को रोक के रखना बहुत जरूरी है, तभी हमें विजयश्री मिल सकती है। यह काम अत्यंत दुष्कर है, अतः बिना वक्त गवाए तुरंत लौट आओ। इसके अंदर अपने प्राणों का बलिदान भी देना पड़ सकता है। शार्दुल ठाकुर ने जब ratan singh chudawat को पत्र दिया तो तुरंत खड़े हो गए। अपनी नई नवली और नवोढ़ा रानी की उन्हें बहुत याद आई। हाड़ी रानी का असली नाम sahal kanwar था। वह बूंदी के हाड़ा वंश की राजकुमारी थी। वह हाड़ा रानी के पास गए और यथा स्थिति बताई। उस वीर छत्रानी ने कहा कि राजपुतनियां इसी दिन के लिए बेटों को जन्म देती है। आज वो दिन आ गया है स्वामी, जब मातृभूमि की रक्षार्थ और अपने कर्तव्य को पूरा करने का समय आ गया है। तुम निश्चिंत होकर के जाओ, पीछे से मुझे क्या करना है ये मैं अपना धर्म जानती हूँ। ratan singh chudawat का गला भराया, लेकिन उन्होंने उसे छुपाने का प्रयास किया।
रानी sahal kanwar ने आरती का थाल लगा करके, तिलक लगा करके अपने पति को विदा किया कि विजय श्री वर्ण करके लौटना तो हम फिर मिल लेंगे, अगर विजय श्री नहीं मिली तो हम स्वर्ग में एक दूसरे से मिल लेंगे। ratan singh chudawat वहां से चला गया। पहले दिन उसने अपने एक हलकारे को भेजा कि रानी को कहो कि हम सकुशल पहुंच गए हैं और शत्रु के सेना के सामने पैर जमाए हुए खड़े हैं। ratan singh chudawat उधर औरंगजेब की सेना को रोक के रखने के लिए युद्ध कर रहा था। तीसरे दिन उसने फिर हलकारा भेजा और एक पत्र भेजा। पत्र के अंदर लिखा हुआ था कि रानी, दुश्मन के सामने मैं अंगद की तरह पैर जमाए खड़ा हूं, दुश्मन को एक इंच भी आगे नहीं बढ़ने दिया जा रहा है। निश्चित ही मेवाड़ को इस समय विजय श्री का वर्ण होगा, लेकिन मुझे तुम्हारी बहुत याद आ रही है, अतः हलकारे के हाथों कोई निशानी दे देना। निशानी को सेनानी भी राजस्थानी में कहा जाता है। रानी ने वो पत्र देखा, कर्तव्यबोध उसकी आंखों के सामने तैर गया। वो समझ गई कि जब वो मेरे मोह में पड़े हुए हैं, प्रेम में पड़े हुए हैं, तो कहीं अपने कर्तव्य मार्ग से भटक न जाए, कहीं उनका हृदय नरम न पड़ जाए, कहीं उनके हाथ नरम न पड़ जाए जो शत्रु का सामना न कर सके। हाड़ी रानी अंदर गई और अंदर से थाल लिख कर आई और एक पत्र लिख कर आई। पत्र के अंदर लिखा था कि स्वामी जी, आपने मेरे से निशानी मांगी है, मैं अपनी निशानी भेज रही हूँ, इसको गले में धारण कर लेना, जब तक यह जमीन को स्पर्श न करेगी तब तक समझना तुम्हारी विजय होती रहेगी। रानी ने उस सेवक को अपना सर काट कर थाली में समर्पित कर दिया। सेवक यह देखकर हक्का बक्का रहेगा। मातृभूमि के रक्षार्थ ऐसा बलिदान देखकर उसकी आंखों में आंसू आ गए। जब उस थाल को, जो कि लाल कपड़े से ढका हुआ था, ratan singh chudawat के सामने प्रस्तुत किया गया तो उनकी आंखों से अश्रुधारा बहने लगी कि मोह के कारण रानी ने कितना बड़ी बलिदान दे दिया, कितनी बड़ी सोच है उसकी कि कहीं मेरे स्वामी के हाथ नरम न पड़ जाए, कहीं मातृभूमि की रक्षा के अंदर कोई कमी न रह जाए, कहीं मेरे मोह के अंदर पड़कर वे अपने कर्तव्य को पूरा न कर सके। ratan singh chudawat ने रानी के कटे हुए सर को अपने गले में धारण किया और साक्षात यमराज के समान शत्रु सेना के ऊपर टूट पड़े। एक एक की जगह चार चार मरने लड़े। शत्रु सेना इधर से उधर बिक गई, चारों ओर मैदान में रन नरमुंडों का ढेर लग गया और जो चीज चाहते थे वो चीज हुई। उधर राणा राज सिंह ने औरंगजेब को घुटने टिका दिए और औरंगजेब अपने शिविर के अंदर भागा और उसे राज सिंह से संधि करनी पड़ी कि वह फिर कभी मेवाड़ की तरफ आंख उठा करके नहीं देखेगा। और उधर ratan singh chudawat अपने मिशन के अंदर कामयाब हुए। अतिरिक्त सेना को औरंगजेब की सेना से मिलने नहीं दिया। जब राणा राज सिंह को इस बात का पता चला तो बहुत दुखी हुए, और उस सरदार की कर्तव्यनिष्ठा, उसके समर्पण भाव को देखकर बहुत खुश भी हुए। ऐसा था राणा हाडी का अप्रतिम बलिदान, जो विश्व के इतिहास में कहीं पर भी मिलना दुर्लभ है। प्रिय मित्रों, वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।